27 दिसंबर और 28 दिसंबर का दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दो दिनों के तुला राशि फल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा और आपके लिए इन सभी चीज़ों का जो प्रभाव है वो कैसा होगा, शुभ होगा, सावधानी रखनी होगी या उपाय करने होंगे। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर जानकारी समय पर मिलेगी। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की ही बात कर लेते हैं। अब देखिए, 27 दिसंबर का दिन है, ये इस वर्ष का अंतिम बुधवार है और कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि रहेगी। शुरुआत आर्द्रा नक्षत्र के साथ होगी, लेकिन उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र लग जाएगा। अब ब्रह्म नाम का योग बना हुआ है इस दिन, जो एक शुभ योग है। और चंद्रमा आपके पंचम भाव यानी चंद्रमा आपके यहाँ मिथुन राशि में विराजमान है और सूर्य है धनु राशि मूल नक्षत्र में। इस दिन मंगल का भी राशि परिवर्तन है। मंगल इस दिन राशि बदलकर सूर्य के साथ आ जाएंगे धनु राशि में आपके तीसरे भाव में। अब अगर आप 28 दिसंबर को देखें तो ये बहुत महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि गुरुवार का दिन है और इस दिन बहुत अच्छे अच्छे संयोग बने हैं। इस वर्ष का अंतिम गुरुवार, द्वितीय तिथि रहेगी कृष्ण पक्ष की, और इस दिन पुनर्वसु नक्षत्र के साथ शुरुआत होगी, लेकिन बाद में पुष्य नक्षत्र लग जाएगा, क्योंकि चंद्रमा राशि बदलकर शाम को कर्क राशि में आ जाएंगे तो पुष्य नक्षत्र भी शुरू हो जाएगा। अब जब भी गुरुवार के दिन पुष्य नक्षत्र आता है तो गुरु पुष्य योग का निर्माण होता है। सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में है और अब यहाँ मंगल भी आ चुके हैं, तो मंगल के साथ सूर्य की युति हुई है। इसके अलावा यहाँ बुध का भी राशि परिवर्तन है। बुध भी आज वक्री अवस्था में राशि बदलकर वृश्चिक राशि में चले जाएंगे, जहां शुक्र है, शुक्र के साथ बुध की युति हो जाएगी। अब योगों की अगर बात करें तो गुरुवार का दिन ये पुष्य नक्षत्र आने से एक तो गुरु पुष्य योग बन गया जो पूरा दिन बनने वाला है अगले दिन सुबह तक। दूसरा सर्वार्थ सिद्धि योग बन गया, ये भी पूरा दिन बनेगा। तीसरा अमृत सिद्धि योग बन गया, ये भी पूरा दिन बनेगा। बाकी दो ग्रहों में दो दो, दो राशियों में दो दो ग्रह एक साथ बैठे हैं, तो वहां भी दो दो ग्रहों की युति हुई है, जिसकी वजह से ये दिन काफ़ी महत्वपूर्ण है। और जो ये योग होता है, इस योग में किए गए सभी कामों में सक्सेस आपको मिलती है। तो किस तरह इनका लाभ आप उठा सकते हैं, क्या कर सकते हैं, किन चीज़ों के लिए शुभ रहेगा, क्या शुभ रंग, क्या शुभ समय होगा। तो पहले 27 दिसंबर की बात करेंगे। 27 दिसंबर का दिन तुला राशि के लोगों के लिए स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत अच्छा होने वाला है। पिछले कुछ समय से स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां चल रही थी, लेकिन आपका जो स्वास्थ्य है आज काफ़ी अच्छा आपको दिखाई देगा और दूसरों के साथ खुशियां बांटेंगे, जिससे आपकी सेहत और अधिक खिलेगी।
ये दिन धन संपत्ति के मामले में भी काफ़ी अच्छा होने वाला है। विवाहित दंपति हैं जो आज वो अपने संतान की शिक्षा पर अच्छा खासा पैसा भी खर्च कर सकती हैं। उनके लिए किसी चीज़ की अगर आप काफ़ी समय से आप सोच रहे थे तो आज उन कामों को आप पूरा कर सकते हैं। आज कुछ दिमागी बोझ जो आपके ऊपर था उनसे भी छुटकारा मिलेगा और अपने कुछ रिश्तेदारों का सहयोग भी मिलेगा। आप और आपका साथी आज काफ़ी ज़्यादा सुकून भरा पल बिता सकते हैं। कामकाज के मोर्चे में मेहनत तो ज़रूर करनी पड़ेगी और कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। उस कड़ी मेहनत के ही बिना पर आपको आगे बढ़ने के चांसेस मिलेंगे। मौसम का मिजाज कुछ ऐसा ही रहेगा कि बिस्तर से उठने का मन ना करे, लेकिन उस बिस्तर से उठने के बाद आपको एहसास होगा कि आप अपना कीमती समय बर्बाद कर चुके हैं या कर सकते थे। तो इसीलिए बिस्तर छोड़ें, उठें और अपने काम पर लगें। व्यवसाय करने वाले जातकों के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा उपयुक्त होने वाला है। इस दिन योग अच्छा है, इस दिन मंगल का भी राशि परिवर्तन है, मिथुन राशि के चंद्रमा है, जिससे आपकी जो भावना है वो स्थिर रहेंगी और आप आज दूसरों की मदद के लिए भी बड़े तत्पर रहेंगे। आत्मविश्वास आपके पास होगा, जिसकी वजह से आप अपने लाभ के लिए अच्छा काम कर पाएंगे। आपके पास सकारात्मक ऊर्जा, एनर्जी होगी, जो आपके हर एक काम में आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी। इस दिन आप अपने व्यवहार कुशल, अपने स्वभाव से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं और सुबह को 10 बजे से दोपहर के 12 बजे तक का समय आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहेगा। इस समय का उपयोग करें और लाल रंग का कोई भी वस्त्र आप, कोई भी परिधान आप पहन सकते हैं, जो आपके लिए सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाला होगा। देखिए, इस राशि के जो जातक नए बिजनेस को शुरू करने का मन बना रहे हैं तो उसमें आपको अपने फैमिली का पूरा सपोर्ट मिलने वाला है। और इस राशि के स्टूडेंट अगर आज किसी प्रतियोगी परीक्षा के फॉर्म भरने जा रहे हैं तो समझदारी से चीज़ों को करें। कई काम आपको निपटाने में सफलता हासिल करनी है, समझदारी से चीज़ों को देखेंगे करेंगे तो कोई मिस्टेक नहीं होगी। अगर आप ड्राइविंग करते हैं तो थोड़ी सी सावधानी रखें, लेकिन यहाँ वाहन खरीदारी का योग भी बना हुआ है, लेकिन इस दिन से अच्छा योग अगले दिन है। आज भी योग है नए वाहन की खरीदारी का। कला के क्षेत्र में रुचि रखते हैं तो आज उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा दिन होने वाला है। आज कुछ नया कर दिखाने का मौका मिलेगा और घरेलू महिलाएं आज कुछ ऐसे पकवान बना सकती हैं जिससे आपको भी बेहद खुशी मिलेगी। बाकी नए प्रेम संबंध शुरू होने का योग भी है और ये दिन आपके लिए कई मायनों में विशेष होने वाला है। तो यहाँ 28 दिसंबर की अगर हम बात करें तो देखिए, सबसे पहली चीज़ आती है कि इस दिन गुरु पुष्य योग है, अमृत सिद्धि योग है, सर्वार्थ सिद्धि योग है। तीनों ही योग ऐसे हैं जो अपने आप में अपनी महत्वपूर्णता दिखाते हैं।
गुरु पुष्य योग जो होता है, इस योग में खरीदारी करना सबसे शुभ माना जाता है। किसी भी चीज़ की खरीदारी करनी हो, कोई नया काम शुरू करना हो, मकान, वाहन, मकान की नींव रखना, कोई शुभ कार्य करना, कुछ खरीदारी करना, कोई लग्जरी आइटम खरीदना, कुछ भी तो इस समय अवधि में आप करते हैं तो उसका जो, उससे जो है आपके घर में बरकत आती है। तो इसीलिए ये दिन बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी में दो योग और जो बने हैं वो भी बेहद शुभ हैं और आपके करीब यहाँ आपके द्वितीय भाव में बुध भी आ चुके हैं जो आपकी राशि के स्वामी के साथ बैठे हैं। तो दिन बहुत बेहतरीन है। बिजनेस में बढ़ोतरी के लिए आज आपके दिमाग में जो भी उपाय आएगा वो बड़ा कारगर साबित होगा और आपके पुराने किए गए कामों से अच्छा परिणाम मिलेगा। साझेदारी करना है, साझेदारी करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। ज़मीन से जुड़ा हुआ कोई मामला है जो काफ़ी पेंडिंग चल रहा था वो भी ठीक होगा। ऑफिस में भी आज आपका जो ऑफिस का माहौल है वो अच्छा है, आपका कामकाज में मन भी लगेगा और करियर में कुछ अच्छे बदलाव भी दिख रहे हैं, जिससे मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी। मूड काफ़ी रोमांटिक रहेगा और कामों में भी सफलता मिलेगी। साथ में अपने प्रिय के साथ कहीं आज आप घूमने फिरने की प्लानिंग भी कर सकते हैं, इधर उधर घूमने भी जा सकते हैं। इस दिन सामाजिक जीवन में भी इस राशि के जातकों का अच्छा प्रदर्शन होता हुआ दिखाई दे रहा है, चाहे वो कोई अध्यापक हो, कोई एनजीओ से जुड़ा हो, किसी और क्षेत्र से हो, कोई विख्यात व्यक्तित्व हो, तो लोग आज आपको महत्व देंगे। आप एक लीडर के रूप में दिखाई देंगे और आप हर एक किसी की अपेक्षाओं पर खरे भी उतरेंगे। तो आज आपके लिए काफ़ी अच्छा दिन होने वाला है अपने रुतबे को बढ़ाने के लिए भी। करियर में के मामले में कई मौके आपके सामने आते हैं, लेकिन एक ऐसा वक्त भी होता है जब आप डिसीज़न अच्छे से नहीं ले पाते हैं। ऐसे में आपको अपनी क्षमता दिखानी है, अपने जो निर्णय लेने की क्षमता है उसको बेटर बनाना है ताकि जल्दी और अच्छे निर्णय आप ले सकें। अपनी योग्यता को कभी कम ना आके, क्योंकि आप वो सारी चीज़ें कर सकते हैं जो हर एक व्यक्ति कर सकता है। अपने कार्यक्षेत्र में थोड़ा सा जोखिम उठाएं, इसका आपको बड़ा फ़ायदा मिलेगा। फुल कॉन्फिडेंट रहें और उसी कॉन्फिडेंस के साथ अपने कामों को करें तो आपको उसका अच्छा बेनिफिट भी देखने को मिलेगा। बाकी प्रेम जीवन के मामले में ठीक ठाक दिन है और पारिवारिक स्थितियाँ भी आज आपकी अच्छी होने वाली हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।